अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Grilled Chicken बनाने की रेसिपी और इस रेसिपी को मैं बनाऊँगी अपने किचन के new addition Geek Chef air fryer counter top oven में। और आप देखेंगे एकदम परफेक्ट, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल आपका Grilled Chicken बहुत आसानी से बहुत टेम्पटिंग बनकर तैयार होगा। तो चलिए देख लेते हैं इसको हम किस तरह से बनाएंगे। आज की इस रेसिपी को मैं बना रही हूँ अपने किचन के new addition Geek Chef air fryer counter top oven में, जिसमें कि बिल्ट इन Air Fryer है और फुल साइज़ toaster oven है ये, जिसमें कि हेल्दी कुकिंग की जा सकती है विद 85% लेस फैट के साथ। इसमें पावरफुल हॉट एयर सर्कुलेशन है, जिसकी वजह से कुकिंग इवन होती है और फास्टर होती है। ये ओवन काफ़ी स्पेशियस होता है, जिसकी वजह से एक बड़ी फैमिली के लिए भी मील आसानी से प्रिपेयर किया जा सकता है। इस तरह की इसमें crumb tray दी हुई होती है, जिसकी वजह से इसको क्लीन करना बहुत आसान होता है। जब आपकी कुकिंग हो जाए आप इसको रिमूव करिए और क्लीन कर लीजिए। इसके टॉप पर ये चार डायल्स दिए हुए हैं, जिससे कि आप टाइमर, temperature, function और toast darkness set कर सकते हैं। टाइमर यहाँ पर 10 मिनट से लेके 60 मिनट तक का है, तो आप जितना टाइम रखना चाहते हैं उस हिसाब से यहाँ पर इस टाइमर को घुमाकर इसकी सेटिंग सेट कर सकते हैं। इसी तरह temperature डायल से आप temperature डिसाइड कर सकते हैं। यहाँ पर आप 80 डिग्री से 230 डिग्री सेंटीग्रेड तक temperature इसमें सेट कर सकते हैं। और ये function डायल है, जिससे कि आप warm, broil, broil plus convection, toast, bake, baking plus convection और एयर फ्राइंग सेट कर सकते हैं। यहाँ पर दिया हुआ है toast darkness function dial, जिससे कि आप toast का colour light to dark set कर सकते हैं। और यहाँ पर लाइट बटन दिया हुआ है, जिस पर पुश करके आप ओवन की लाइट ऑन कर सकते हैं। यहाँ पर ये लाइट बटन दिया हुआ है, जब तक ओवन आपका ऑन रहेगा यहाँ पर ये लाइट इंडिकेट करती रहेगी कि ओवन चल रहा है। ओवन में तीन तरह की रैक्स दी हुई हैं, बॉटम, मिडिल और टॉप। तो इसमें आप Oven rack पोजीशन के हिसाब से प्लेस कर लें। अगर आपको वार्म और Baking करनी है तो फिर आप इसको बॉटम रैक पर रखिए। आपको फ्राइंग और टोस्टिंग करनी है, यानी कि एयर फ्राइंग और टोस्टिंग, तो मिडल रैक पर रखिए। और अगर आपको ब्रॉयलिंग करनी है तो फिर अपर टॉप पर रखिए, यानी कि ऊपर रखिए, सबसे ऊपर, इस तरह। इसके साथ आपको ये जो accessories मिलेंगी, इसमें आपको ये वारंटी कार्ड मिलेगा, साथ में ये यूज़र मैनुअल है, जिसे रीड करके इंस्ट्रक्शंस लेकर आप बहुत आसानी से कुकिंग कर सकते हैं। इसके साथ आपको ये Air Fryer basket मिलेगी, जिसमें इस तरह की जाली दी हुई है, जिससे कि जो एयर है वो चारों तरफ से जो भी आप कुकिंग कर रहे हैं उस पर लगती है, जिससे कि इवन कुकिंग होती है। साथ में मिलेगी आपको Baking pan जिस पर रख कर आप Baking कर सकते हैं pizza वगैरह। और ये इसको पकड़ने के लिए एक टोंग टाइप की दी हुई है और ये है Oven rack, जिसको आप मिडल, बॉटम या फिर टॉप पोजीशन पर रख कर Baking कर सकते हैं। आपको एयर फ्राइंग करनी है तो हमेशा आपको ये जो air fryer basket है इसको आपको Baking pan के ऊपर या फिर Oven rack के ऊपर रख कर ही एयर फ्राइंग करनी है इस तरह से। तो चलिए आ जाते हैं रेसिपी की तरफ और बनाना शुरू करते हैं Grilled Chicken. तो एक बोल ले लेंगे और इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून अदरक का पेस्ट और एक टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट। इसी के साथ दो टेबल स्पून डालेंगे इसमें नींबू का रस, नमक डालेंगे। तो मैं इसमें तकरीबन वन एंड हाफ टी स्पून नमक डाल रही हूँ। एक टीस्पून चाट मसाले का पाउडर डालेंगे। तीन टीस्पून डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, जिससे कि रंग अच्छा आएगा। एक टीस्पून डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर। एक टीस्पून भुनी हुई कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी को हल्का सा roast करके यूज़ करेंगे तो इसका फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आता है और हाथों से क्रश कर लीजिएगा। एक टीस्पून डालेंगे भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, एक टीस्पून काले मिर्च का पाउडर, आधा टीस्पून छोटी इलायची का पाउडर डालेंगे, आधा टीस्पून हल्दी का पाउडर डालेंगे और एक टीस्पून डालेंगे गरम मसाले का पाउडर। और ये थोड़ा सा मैं red orange food colour use कर रही हूँ जो कि ऑप्शनल है, पर कलर अच्छा आएगा इससे। और इसी के साथ डालेंगे इसमें गाढ़ा दही, तो ये हंग कर्ड है। आधा कप के करीब दही लीजिएगा और उसको एक छन्नी पर रख दीजिएगा 10 से 15 मिनट के लिए, जिससे कि उसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा। तो चार टेबल स्पून के करीब मैं यहाँ पर दही का इस्तेमाल कर रही हूँ, जो कि एकदम गाढ़ा सा है। मिला देंगे अच्छी तरह से इन सभी चीज़ों को। और हाँ, बस इसमें दो टेबल स्पून के करीब तेल भी डालेंगे, क्योंकि हम इसको पकाने के लिए ज़्यादा तेल यूज़ नहीं करेंगे। यही वो तेल है जिसमें कि सारी कुकिंग हो जाएगी। तो बस दो टेबल स्पून तेल डालकर अच्छी तरह से मिला देंगे। ये एक बहुत ही टेस्टी और चटपटा सा हमारा मैरिनेट तैयार है। इधर मैंने एक किलोग्राम चिकन लिया हुआ है, जिसमें कि मैंने लेग और थाई के पीस लिए हुए हैं और इसमें गहरे गहरे ऐसे कट्स लगा दिए हैं, जिससे कि जो मैरिनेशन का मसाला है वो अंदर तक चला जाएगा। तो अपना तैयार किया हुआ मैरिनेट हमें चिकन के ऊपर अप्लाई कर देना है इस तरह से, अच्छी तरह से अप्लाई करेंगे। और ये जो गहरे कट्स लगाएं इसके अंदर भी अच्छी तरह से मसाला इंसर्ट कर देंगे, जिससे कि जो हमारा चिकन तैयार होगा वो बिल्कुल भी फीका नहीं लगेगा, अंदर तक इसमें टेस्ट आएगा। अच्छी तरह से चिकन के हर पीस पर ये मसाला हम अप्लाई कर देंगे। तो इस तरह से मसाले को मैंने चिकन के हर पीस पर अच्छी तरह से अप्लाई कर दिया है। अब हमें रखना है इसको मैरिनेशन के लिए। तो टाइम है तो ओवरनाइट मैरिनेट कर लें, अगर टाइम नहीं है तो कम से कम तीन घंटे तो मैरिनेट कर ही लीजिएगा, जिससे कि बहुत अच्छा टेस्ट आता है चिकन के अंदर। जब हमारा चिकन मैरिनेट हो जाएगा, हमें इसको air fryer basket के ऊपर अरेंज कर देना है इस तरह से।
तो यहाँ पर चारों chicken के पीसेस को मैंने air fry basket के ऊपर अरेंज कर दिया है। तो चलिए अब इसको कर लेते हैं air fry. Air frying के लिए हम टाइमर सेट कर देते हैं। तो तकरीबन थर्टी मिनट का मैं टाइमर सेट कर रही हूँ, जिसमें कि पाँच से सात मिनट मैं इसको प्री हीट करूँगी और उसके बाद मैं इसके अंदर chicken प्लेस कर दूँगी। और एयर फ्राइंग के लिए temperature सेट कर देते हैं 180 डिग्री सेंटीग्रेड और यहाँ से इसको हम air fry mode पर लगा देते हैं। तो पाँच से सात मिनट प्री हीट करने के बाद हम इसमें air fry basket place कर देंगे। तो पाँच मिनट में हमारा oven प्री हीट हो जाएगा। अब हमें इस रैक के ऊपर अपनी air fry basket place कर देनी है और 20 से 25 मिनट के लिए हमें इसको air fry कर लेना है। आप देखेंगे सिर्फ 20 से 25 मिनट में आपका chicken चारों तरफ से एकदम बढ़िया से ग्रिल्ड हो जाएगा। तो हमारा chicken air fry हो चुका है। अब हमें इसको निकाल लेना है और इंस्टेंटली इसको सर्व कर लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं कितना परफेक्टली ये ग्रिल हुआ है। अब यहाँ से ये crumb tray निकाल कर आप आसानी से इसको क्लीन कर सकते हैं। ये देखिए आसानी से रिमूव हो जाएगी। और इस तरह आप देख सकते हैं हमारा chicken कितना अच्छे से air fry हुआ है। कलर भी इसमें बहुत अच्छा आया है। बहुत ही टेस्टी हमारा Grilled Chicken बनकर रेडी हुआ है। तो चलिए अब इसको सर्व कर लेते हैं। और इस तरह आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट हमारा Grilled Chicken बनकर रेडी है, जो कि एकदम अच्छे से पका है, अंदर तक एकदम परफेक्टली कुक्ड है। आप इसको अंदर से भी देख सकते हैं एकदम परफेक्टली कुक्ड है। 20 मिनट में बहुत आराम से हमारा chicken air fry हो जाता है। 20 से 25 मिनट लगते हैं बस इसको, और कलर भी बहुत अच्छा आ जाता है इसमें। और आप देख सकते हैं हर तरफ से chicken खूब अच्छे से पका हुआ है। उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आई होगी। ट्राई करें और अपनी फीडबैक्स मुझको ज़रूर दें, आपका Grilled Chicken कैसा बना। और मैं आपको सजेस्ट करूँगी आप ये multipurpose oven plus air fryer ज़रूर बाय करें, जो कि बजट फ्रेंडली है और आपके बहुत काम आने वाला है। बहुत यूज़फुल ये oven plus air fryer है, जो कि मल्टीपर्पज़ है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां जाकर इसको बाय कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।